ये मैंने किसको क्लिक किया और ये इनिशियलाइजिंग देगा। इनिशियलाइजिंग देने के बाद में मुझे क्लिक करना है क्रिएट अ न्यू प्रोजेक्ट, क्योंकि हम अगर कुछ भी नया प्रोजेक्ट बन एक्चुअल में हम नया प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं इसके लिए Arduino Uno के लिए। और हम क्या करने वाले हैं, इसके लिए ब्लिंक LED एक प्रोजेक्ट बनाएंगे, जिसमें हम क्या करेंगे कि इसमें क्या होता है, मल्टीपल LEDs होती हैं। एक LED होती है यहाँ पर होती है ग्रीन कलर की, वो होती है ये ऑन है या नहीं है, तो इसका ऑन ऑफ स्टेटस बताता है। तो अभी ये ब्लिंक नहीं कर रही, ऑब्वियसली ये ऑफ है यार, तार भी नहीं लगा हुआ तो कहाँ से चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर हमारे पास तीन LEDs होती हैं, एक होती है LED, ओके, नेक्स्ट होती है दो, एक TX और एक RX, जो हमें बताती है डेटा ट्रांसमिशन हो रहा है या रिसीव हो रहा है। तो जब भी हम इस पर कोड अपलोड करेंगे तो RX वाली पिन अपलोड होगी, और अगर हम कुछ सिग्नल बाहर की तरफ भेजते हैं, इससे कोई और कंपोनेंट को हम एक्सेस करने की कोशिश करते हैं या कुछ भी होता है, तो वो RX पिन भी आ, काम करती है। और LED जो पिन है वो हमारे यानी यहाँ पे इसमें क्या मल्टीपल पिन्स होती हैं, कुछ डिजिटल पिन्स होती हैं, कुछ एनालॉग पिन्स होती हैं, और और भी कई सारी पिन्स हैं जिसमें पावर की पिन होती हैं। पावर के अंदर हमें 5 वोल्ट, 3.3 वोल्ट, ग्राउंड पिन, ऐसे कई सारी पिन होती हैं। तो एक बार डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम धीरे धीरे इन सब के बारे में सीखेंगे आने वाले और भी वीडियोस में। तो आज के लिए हम बहुत सिंपल सा रखेंगे कि हमें इस LED को जो इसमें अवेलेबल है ऑन बोर्ड, बोर्ड के ऊपर ही जो है, यानी इस microcontroller में जो LED है, हम उसे कंट्रोल करना सीखेंगे, ठीक है। और वो पिन, वो जो LED है वो पिन नंबर 13 से जुड़ी हुई होती है बाय डिफ़ॉल्ट। तो आज हम पिन नंबर 13 के ऊपर आउटपुट देंगे और उसे कंट्रोल करके इस LED को ब्लिंक कराएंगे, ठीक है। That will be our target. अभी हम लोगों ने ये प्रोग्राम बना लिया है, यानी एक्चुअल में आईडी ओपन कर लिया है। अब we'll do is create new project. हम क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे आए, ये न्यू प्रोजेक्ट बटन क्लिक किया, यहाँ पे मैंने नाम दे दिया प्रोजेक्ट का Blinkingled. यहाँ पे बोर्ड सेलेक्ट करना है, तो मैंने अपने बोर्ड का नाम दे दिया Arduino, Arduino Uno. Arduino Uno लिखते हैं मेरे को ये चार पांच बोर्ड मिल गए। इसमें जो मेरा बोर्ड है वो फर्स्ट वाला है, ठीक है। ये वाईफाई वाला बोर्ड है, ये मेरे पास नहीं है। ये Arduino Uno R four version है जो अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है, मिनिमा और एक वाईफाई। तो ये वाईफाई वाला है मेरे पास, ये मैंने अभी रिसेंटली परचेज़ किया, आज ही एक्चुअली मेरे पास डिलीवर हुआ है। तो इसका तो आज एक अनबॉक्सिंग वीडियो भी बनता है, तो वो जब बनाएंगे तब अपन इसके ऊपर भी और सारे कई सारे वीडियोस बनाएंगे, ठीक है। तो अभी मैं हाल फिलहाल इसको यूज़ नहीं कर रहा हूँ, अपन सिर्फ सिंपल वाला Arduino Uno यूज़ करेंगे।
तो अपन ने इसको क्लिक किया और ये जो लोकेशन है, यानी ये जो प्रोग्राम आप जहाँ पे सेव करना चाहते हो, डिफ़ॉल्ट लोकेशन या कहीं और, तो मैं कहीं और सेव करूँगा, आप डिफ़ॉल्ट लोकेशन ले लो या कहीं भी सेव कर लो, ठीक है। तो ये पार्ट मैं स्किप अहेड कर दूँगा। अब मैंने चूज़ कर लिया है मुझे कहाँ पे सेव करना है और मैंने फिनिश बटन क्लिक किया। जैसे ही मैं फिनिश बटन अगर क्लिक करूँगा तो ये कुछ लाइब्रेरीज इंस्टॉल करेगा। अगर आप फर्स्ट टाइम इसको कर रहे हैं, यानी कि आप सेटअप कर रहे हैं, तो ये काफ़ी टाइम लेगा। तो ऐसा नहीं है कि आपका सिस्टम हैंग हो गया, बस वो थोड़ा टाइम लेगा डाउनलोड करने के लिए। कई सारी लाइब्रेरीज डाउनलोड करेगा आपके microcontroller के हिसाब से, कुछ पाइथन कोड और कुछ और भी लाइब्रेरीज सब डाउनलोड करेगा। तो give it some time, like हो सकता है पाँच मिनट दस मिनट कुछ भी ले लें, बट हो जाएगा आराम से। अगर उससे भी ज़्यादा टाइम लग रहा है तो एक बार से ठीक है सिस्टम को रीट्राई, सिस्टम रीस्टार्ट वगैरह कर लेना और फिर से ट्राई कर लेना। तो अभी मैं फिनिश स्टार्ट करता हूँ। अभी ये फिनिश करने के बाद में मेरा फर्स्ट इमीडिएटली फाइल ओपन हो गया, platform dot platform I O dot I N I. Okay, अभी ये जो साइड में आ रहा है इसको अपन क्लोज कर देते हैं, ये ऐसे ही है फालतू। अभी इसमें मुझे दिखेगा सबसे पहले कि मैं कौन से microcontroller पे या कौन से प्लेटफॉर्म के ऊपर इसको अपलोड करने वाला हूँ। तो प्लेटफॉर्म बता रहा है, ये बेसिकली प्लेटफॉर्म बोले तो ये इसका काइंड ऑफ सीपीयू है, ठीक है। बोर्ड ऊनो बोर्ड है और फ्रेमवर्क Arduino फ्रेमवर्क हम यूज़ करने वाले हैं। तो ये I N I file है, डू नॉट मॉडिफाई इट. हम आगे सीखेंगे आगे वाले आने वाले वीडियोस में कि इसको हम अगर हमें सेम प्रोग्राम मल्टीपल बोर्ड्स पे अपलोड करना है तो हमें क्या चेंजेस वगैरह करने हैं, तब हम सीखेंगे इस फाइल को मॉडिफाई करना। अभी के लिए let's not do anything in that. तो हमने ये इस वाले पेज को देख ही लिया, ये इसको क्लोज करते हैं। तो ये एक स्ट्रक्चर मेरा बनकर रेडी हो गया। इसके अंदर मैं गया एस आर सी फोल्डर में, ये सोर्स फोल्डर कहलाता है, और ये एक स्ट्रक्चर है जो यूजुअली कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वाले जो बंदे अगर देख रहे हैं तो उन्हें पता होगा कि ये इस टाइप का स्ट्रक्चर बन जाता है। इसमें सोर्स के फोल्डर के अंदर main dot C P P file है, which is main dot C plus plus file. इस फाइल में ये एक सैम्पल कोड दिया हुआ है और इस सैम्पल कोड में लिखा हुआ है कि include Arduino dot Arduino dot H which is a header file. Dot H symbolize करता है हेडर फाइल है ये। बेसिकली एक लाइब्रेरी है जिस लाइब्रेरी के अंदर एग्जिस्टिंग uh, कुछ फंक्शंस हैं, यानी कुछ ऑलरेडी सम कमांड्स वगैरह लिखे हुए हैं, हम उन कमांड्स को कॉल करेंगे। हमें पूरा कमांड लिखना नहीं पड़ेगा, यानी हमें ये नहीं बताना पड़ेगा कि भैया इसके साथ कनेक्ट कैसे करो, हमें सिर्फ ये बताना है कि ये करो और ये लाइब्रेरी यूज़ करते हुए हम इसके ऊपर प्रोग्राम के कमांड्स को भेज सकते हैं। हमें जो भी कमांड लिखना है वो इस पर चला जाएगा। अभी यहाँ पे दो फंक्शंस ध्यान देने लायक है, एक है सेटअप फंक्शन और एक है लूप फंक्शन। सेटअप फंक्शन पे वो वाला कोड डालते हैं हम जो हमें सिर्फ एक बार रन करना है। बेसिकली यहाँ पर हम आ, कोई इनिशियलाइज करते हैं कोई वेरिएबल्स को, यानी उन वेरिएबल्स कोई आ, उनको हम कुछ वैल्यू प्रोवाइड कर देते हैं ताकि वो हमेशा फिक्स रहे, या फिर कुछ सीरियल मॉनिटर की वैल्यू इनिशियलाइज कर देते हैं। तो मैं बताता हूँ सीरियल मॉनिटर क्या होता है, आते हैं उस पर। और ये एक लूप फंक्शन है जो फंक्शन बार बार इन्वोक होता रहेगा, यानी बार बार चलता रहेगा। तो हम इसमें एक ऐसा कोड डालेंगे जो हम एक्सपेक्ट करते हैं बार बार रन हो, ठीक है। बाकी का तो ये फालतू है तो इसको हम हटा देते हैं। और ब्लिंकिंग कोड मेरे पास ऑलरेडी पड़ा है तो वो मैं डाल देता हूँ। तो ये मेरा Blinkingled का कोड है जिसमें मैंने वही Arduino dot H को इंक्लूड कर लिया। उसके बाद में मैंने मॉनिटर स्पीड को मैंने सेट किया है जो कि है 9600। मॉनिटर स्पीड बेसिकली एक काइंड ऑफ बॉड रेट होता है या फिर एक फ्रीक्वेंसी है या डेटा बैंडविड्थ रेट है जिसके ऊपर हम डेटा को ट्रांसफ़र करते हैं या कोड को या कुछ भी अपलोड करना है तो किस रेट पे हमें अपलोड करना है, क्योंकि इन सब की एक स्पीड होती है। जैसे एक पुराने ज़माने में मोडेम हुआ करते थे, हम उसके ऊपर एक स्पेसिफिक स्पीड के ऊपर उसको एक्सेस कर सकते हैं या उस स्पीड पे वो डेटा ट्रांसफ़र होता है। तो ये काइंड ऑफ वही चीज़ बता रहा है, ठीक है। और डिटेल के अंदर हम बाद में देखेंगे, बट यू जस्ट रिमेंबर कि ये वैल्यू ये होती है। और अगर आप किसी और बोर्ड पे काम कर रहे हो, आपको ये वैल्यू चाहिए, गूगल कर लो यार, सिंपल सा मिल जाता है हर जगह पे। फिर यहाँ पे हम गए सेटअप फंक्शन में। सेटअप फंक्शन में हमने क्या किया है, एक इनबिल्ट मेथड को कॉल किया। इनबिल्ट मेथड का मतलब है ये मेथड मैंने नहीं लिखा है, मैंने सिर्फ इसको कॉल किया है। ये फंक्शन लिखा हुआ है Arduino dot H file के अंदर। तो ये पिन मोड और ये एक ऑलरेडी डिफाइंड वेरिएबल को मैंने यूज़ किया है LED बिल्ट इन, यानी ये ऑटोमेटिकली देखता है कि ये board to board automatically decide करता है कौन सी पिन के ऊपर मेरे LED है, ठीक है, कौन सी पिन LED से कनेक्टेड है। तो अगर मैं ऊनो बोर्ड के ऊपर काम कर रहा हूँ तो LED पिन 13 पे है। अगर मेरा कोई और बोर्ड है तो वो पिन नंबर 3 पे भी होती है, ओके, पिन नंबर 2 पे भी होता है। इस तरह से अलग अलग बोर्ड्स के ऊपर अलग अलग चलेगा। अभी LED built in 13 डिफाइंड है, यहाँ पे मैं इसके ऊपर होवर करता हूँ यानी माउस को थोड़ा सा हिलाता हूँ तो इसमें दिख रहा है मुझे एक्सपैंड होकर 13 आ रहा है। और ये वैल्यू कहाँ से आ रही है, ये ऑलरेडी डिफाइंड है, ये इस फाइल में pins dot Arduino pins underscore Arduino dot H के अंदर। ये फाइल मैंने नहीं लिखी, ये ऑटोमेटिकली आ रही है, ठीक है। तो this is how I am getting the library. ये इस तरह से मेरी लाइब्रेरी ऐड हो रही है। अब मैंने सीरियल बिगिन कर दिया, यानी कि यानी एक इस स्पीड के ऊपर मैंने सीरियल मॉनिटर को ऑन करा है और फिर सीरियल मॉनिटर के ऊपर मैंने प्रिंट किया LED बिल्ट इन पिन का नंबर क्या है और वो उस LED बिल्ट इन पिन को मैं प्रिंट कर रहा हूँ। तो मैं जब इसको रन करूँगा कोड को तो मेरे को दिखेगा कि ये इस पिन के ऊपर LED बिल्ट इन है, ओके। अब आते हैं नेक्स्ट मेथड के ऊपर। अगर ये थोड़ा सा दिख नहीं रहा तो इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं, सॉरी मैं भूल गया था बड़ा करना, लेकिन अभी समझ में आ जाएगा। अभी ये लूप फंक्शन है, इस लूप फंक्शन में आ, हम एक वापस से इनबिल्ट मेथड कॉल करते हैं digital write. Digital write method पे हम क्या कर रहे हैं, बिल्ट इन पिन के ऊपर, LED बिल्ट इन पिन के ऊपर हम हाई सिग्नल भेज रहे हैं। हाई सिग्नल भेजने का मतलब है हम उस LED को ऑन कर रहे हैं, यानी उसको कमांड दे रहे हैं कि भैया वो जो थर्टींथ पिन के ऊपर जो LED जुड़ी हुई है उस पिन को ऑन कर दो। ओके, ऑन करने के बाद में हम सीरियल मॉनिटर पे फिर से प्रिंट करेंगे कि LED ऑन हो गई है। फिर हम एक डिले देंगे 500 मिली सेकेंड का, यानी कि हम वेट कर रहे हैं, उसको ऑन करके छोड़ दिया हमने। और फिर उसके बाद में हमने एक और कमांड भेजा है डिजिटल राइट, LED पिन को लो कर दो, यानी उसको ऑफ कर दो। तो यानी 500 मिली सेकेंड के बाद में वो ऑफ हो जाएगी। फिर हमने सीरियल मॉनिटर के ऊपर एक और प्रिंट करा है, LED ऑफ हो गई है। और फिर हमने फिर 500 मिली सेकेंड वेट किया और फिर इसके बाद में हमने आ, वापस से उसको ऑन कर देना है, क्योंकि ये लूप चलेगा। पहले ये लाइन यानी लाइन नंबर 18 एग्जीक्यूट हुई, 19, 20, 21, 22, 23 और 23 के बाद में वापस से 18 एग्जीक्यूट हो जाएगी, यानी फिर से चल जाएगी। तो एक काइंड ऑफ एक लूप के जैसे चलता रहेगा। ओके, अभी हम क्या करते हैं, ये जो प्रोग्राम है इस प्रोग्राम को करेंगे हम कंपाइल। तो इसको करने से पहले, क्योंकि ये मैंने प्रोग्राम पहले से चला लिया है, तो इसमें क्या 500 मिली सेकेंड के ऊपर ये आ, आ, ये मेरी LED ब्लिंक करती है। तो हम इसको 500 मिली सेकेंड की जगह पे हम क्या करते हैं, अराउंड 5 सेकंड कर देते हैं। 5 सेकंड चलो ज़्यादा हो जाएगा, 2 सेकंड कर देते हैं या 1 सेकंड कर देते हैं, चलो बाद में चेंज भी करके देख लेंगे। तो ये हज़ार मिली सेकेंड हो गया, इसका मतलब एक सेकेंड हो गया। अभी इस प्रोग्राम को मुझे क्या करना है, मुझे करना पड़ेगा इसको पहले कंपाइल, यानी कि मुझे चेक करना पड़ेगा कि ये वही भाषा में लिखा हुआ है, यानी वही लैंग्वेज में लिखा हुआ है जो ये Arduino बोर्ड समझ सकता है। अगर ये उस भाषा में नहीं हो या उस लैंग्वेज में नहीं हो तो ये इसमें एक एरर आ जाएगी। ऑलरेडी मैंने बोला था कि अगर कहीं पे एरर होगी तो वो पहले ही हमें दिखा देता है। जैसे मैंने अगर यहाँ पे बिगिन के अंदर स्पेलिंग मिस्टेक कर दी और दो बिगिन डाल दिए होते हैं, तो यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे एक रेड का सा एक अंडर यानी दिख गया है, तो ये एक एरर है। तो ये इमीडिएटली पहले ही एरर दिखा देता है मुझे। ये चीज़ Arduino IDE नहीं दिखाता, ठीक है। अभी मैंने इसको हटा दिया और ये एरर मेरा फिक्स हो गया। अभी हम इसको करते हैं कंपाइल। कंपाइल करने के बाद हम करेंगे इसको अपलोड। तो पहले हम कर लेते हैं इसको कंपाइल एंड बिल्ड। ये कंपाइल बिल्ड दोनों एक साथ ही काम करता है। अभी ये बिल्ड हो रहा है, ये कंपाइल हुआ फिर बिल्ड हो गया और हमें कुछ आवाज़ आ गई है। अब ये बिल्ड हो चुका है। अब मुझे इस प्रोग्राम को इस बोर्ड के ऊपर अपलोड करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि मुझे इस बोर्ड को कनेक्ट करना पड़ेगा लैपटॉप के साथ में। और ये मेरा पोर्ट है यूएसबी पोर्ट, ठीक है।
इस यूएसबी पोर्ट को मुझे अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है और यहीं से इस बोर्ड को पावर भी मिलेगी। पावर मुझे इधर से भी मिल सकती है। ये डीसी जैक है, फीमेल जैक है, यहाँ पे एक मेरे को मेल जैक लगाना पड़ेगा, तब मुझे इधर से पावर मिलेगी। लेकिन हमें ये ध्यान रखना है कि मुझे दोनों कनेक्शन एक साथ नहीं देने हैं, यानी दोनों जगहों से पावर एक साथ नहीं देनी है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगा। मुझे पावर देनी है तो एक ही जगह से देनी है, या तो इधर से देना है या इधर से देना है, ठीक है। तो हम जो कोड अपलोड करेंगे वो सिर्फ यहाँ से होगा, यहाँ से नहीं हो सकता। तो यहाँ से कोड अपलोड भी करेंगे और पावर भी इधर से देंगे, ठीक है। अभी ये करने के लिए मेरे को एक पिन चाहिए, वो पिन इस टाइप की होगी, ये कहलाता है यूएसबी बी टाइप पिन और इसको थंडर बोल्ट भी कहते हैं, ठीक है। पुराने मैक्स वगैरह में आता था और कई प्रिंटर्स वगैरह में भी आता है। तो ये आ, केबल भी आपको साथ में Arduino बोर्ड के साथ मिल जाएगी। अभी मैं क्या इसको कनेक्ट करता हूँ साथ में इसके, ये दिखाता हूँ। ये कनेक्ट करते ही आपने नोट किया होगा, एक यहाँ पे एक ऑरेंज लाइट जल गई जो शायद दो सेकंड के लिए ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रही है। तो ये शायद मैंने पहले प्रोग्राम लिखा था वही है। और यहाँ पर ये है ग्रीन लाइट जो ये बता रहा है ये बोर्ड ऑन हो चुका है, ठीक है। तो ये बेसिकली इसका पावर स्टेट बता रही है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें जब कमांड भेजेंगे यानी प्रोग्राम भेजेंगे तो यहाँ पर ये दो LEDs और हैं जो शायद आपको दिख नहीं रही होंगी, तो बट वो क्या है, जैसे मैंने बताया था एक आर एक्स पिन और एक टी एक्स पिन। तो रिसीव वाली जो पिन के ऊपर जो LED है वो भी ऑन हो जाएगी और वो ब्लिंक करने लगेगी जब हम इस कोड को अपलोड करेंगे। तो देखते रहिए, मैं इसको करता हूँ, ये अपलोड बटन है, ठीक है। इस अपलोड बटन को हम क्लिक करेंगे एंड जस्ट देखते रहिए। तो ये येलो पिन LED एक बार के लिए बंद होना चाहिए और फिर उसके बाद में हर एक सेकंड से ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ होएगी, ठीक है। अभी इसको अपलोड करते हैं। तो ये हमने कोड अपलोड करना स्टार्ट कर दिया, रिसीव हो रहा है। अब ये लाइट की आप स्पीड देख रहे होंगे थोड़ा सा फास्ट हो गई है, ठीक है। एक LED पिन, एक LED और ऑन हो गई है ऑरेंज वाली, वो बता रही है कि ये रिसीव कर रही है डेटा को या ये ट्रांसमिट कर रही है। अभी हो सकता है ये ट्रांसमिट कर रही हो क्योंकि हम सीरियल पोर्ट के ऊपर हमने लिखा हुआ है ना, तो ये शायद उधर ट्रांसमिट कर रही होगी, ठीक है। अभी क्या है कि हम यहाँ पर थाउजेंड से यानी एक सेकेंड से इसको हंड्रेड कर देते हैं और फिर से इसको अपलोड करेंगे। तो ये पहले मैंने कर लिया बिल्ड, और फिर से मैंने किया इसको अपलोड। और इस बार हम देखेंगे ये LED बहुत जल्दी जल्दी ब्लिंक होने लग जाएगी। अब ये काफ़ी जल्दी ब्लिंक होने लग गई है, तो ये हर सेकंड के अंदर दस बार ब्लिंक हो रही है, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया हमारा प्रोग्राम, जिससे हमने कंट्रोल कर लिया जो एग्जिस्टिंग ऑन बोर्ड LED है उसको हमने हमारे प्रोग्राम से कंट्रोल कर लिया है। और इसको हमने कभी एक सेकंड पे कर लिया और एक बार हमने टेंथ ऑफ अ सेकंड के ऊपर भी हमने इसको कर लिया है, यानी कि हर सेकंड के अंदर दस बार ये ब्लिंक करेगी, तो उसको हमने वो भी सेटअप कर लिया, ठीक है। अभी ये कोड अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और इसको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी क्या हम इसके बाद में और भी वीडियोस बनाएंगे जिसमें हम यही सेम कोड को डिफरेंट बोर्ड्स जो मैंने शुरू में दिखाए थे उन बोर्ड्स पे भी डालेंगे। तो अगर आप Arduino Uno को यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप कोई और बोर्ड को यूज़ कर रहे हैं, तो वो भी मैं सिखाऊंगा कि ये सेम कोड दूसरे बोर्ड्स पे कैसे ट्रांसफ़र करना है, और अगर हमें सेम कोड को दो बोर्ड्स पे एक साथ भी भेजना हो तो वो कैसे करना है, ये सारी चीज़ें भी मैं सिखाऊंगा। तो हम सीरीज़ बाय सीरीज़ चलेंगे, पहले Blinkingled वाला चलाएंगे, फिर उसके बाद दूसरे और हमारे धीरे धीरे एग्जाम्पल्स और कॉम्प्लेक्स होते जाएंगे, ठीक है। अगर आपको कोई ऐसा एग्जाम्पल चाहिए जिसको आपको प्रॉब्लम हो रही है समझने में तो वो भी मुझे बताना, तो वो भी मैं आपको आगे जाके बताऊंगा कि किस तरीके से हमें करना है। मैंने इस तरह के कई और भी एग्जाम्पल्स कर रखे हैं, ऑल्दो I have been, मैं ये Arduino Uno वगैरह कई सारे बोर्ड्स को करीब दो ढाई साल से ज़्यादा से यूज़ कर रहा हूँ। मैंने एक robot कार भी बनाई थी, ऑल्दो मैंने उसका कोई वीडियो बनाया नहीं, लेकिन आपको अगर मन है कि वो भी देखना है आपको तो मुझे कमेंट्स में बताना, हम वो भी बना के वापस से यानी उसको बना के उसका कोड भी और उसको कैसे बनाना है वो भी मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। तो like and subscribe my channel guys, and thanks for watching, bye bye.